हेलो फ्रेंड्स अगर आप भी इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो अपनी इंग्लिश को इंप्रूफ करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो फ्रेंड्स यहां पर इससे कह रही है कि तुमने समय पर आने का वादा किया था हाला कि तुम्हें एक घंटा लेट आये हो So friends, यहाँ पर इसका एक घंटे से इंतिजार कर रही है तो एक घंटे लेट आया तो इससे कह रही है कि You promised, यानि तुमने वादा किया था To be here on time, यहाँ पर समय पर आने का You promised to be here on time, however, हाला की You arrived and are late, लेकिन तुम हाला की तुम्हें एक घंटा लेट आये हो इस sentence को हम दो या इवन दो का यूज करके बना सकते हैं पहले तो आप इसे एक बार उट देख लो You promised to be here on time, however, you arrived and are late तुमने यह समय पर आने का वादा किया था हाला की तुम्हें गंटा लेट आये हो यह contrast हो रहा है बात में तो इसलिए हमने हावर का यूज किया है हम इसे दो का यूज करके बना सकते हैं You promised to be here on time, though you arrived and are late तुमने वादा किया था कि उसमय पर आओगे हाला कि तुम्हें गंटा लेट आये हो You promised to be here on time, though you arrived and are late उमीद करती हूँ तुम्हें आने में दिक्कत नहीं हुई होगी यहाँ पर get का मतलब पहुचने से है उमीद करती हूँ तुम्हें पहुचने में आने में कोई दिक्कत नहीं हुई होगी I hope you didn't have any trouble getting here यहाँ इस तरीके से भी कह सकते हो कि I hope you had no trouble coming here यहाँ पर हमने getting I use क्या हम कम कई उस भी कर सकते है I hope you had no trouble coming here उमीद करती हूँ तुम्हें हाने में दिक्कत नहीं होगी यहाँ पर भी एक बात का दिहान रखना यहाँ पर हमने use क्या है I hope you didn't have any trouble getting here लेकिन यहाँ पर हम इसे short short में करके बोले है I hope you had no trouble यहाँ पर हमने शरीफ head कई उसके है I hope you had no trouble coming here उमीद करती हूँ तुम्हें हाने में कोई दिक्कत नहीं होगी यह last time हम इसे कुछ इस तरीके से भी कह सकते है I hope your journey here जो तुमारी यहाँ की आतरा है वो trouble free वो किसी trouble से free रही होगी मतलब कोई trouble नहीं रहा हूगा कोई दिक्कत नहीं होगी मतलब है I hope your journey here वो trouble free तुम अच्छे आदमी हो हाला कि तुम अपने वादे के पक्के नहीं हो देख फिर से बाद में contrast हो रहा है आपर यहां से एक बात तो है कि तुम एक अच्छा आदमी हो फिर उसी बात को काटते हुए के रही है कि हाला कि तुम अपने वादे के पक्के नहीं हो अच्छा आदमी भी हो और महीं प्यार हमें अपनी बात को काट के रही है कि तुम अपने वादे के पक्के भी नहीं हो, हाला कि तो यहाँ पर हाला कि के लिए हम इस तरीके से यूज कर सकते हैं however का, although का, 2 का तो यहाँ पर ही कह रही है कि सबसे पहले तो कह रही है कि you are a good person, यहाँ पर तो इसकी तारीफ कर रही है you are a good person, तुम एक अच्छे आदमी हो हाला कि तुम अपने वादे के पक्के नहीं हो although you are not true to your promise although you are not true to your promise you are a good person, although you are not true to your promise हाला कि तुम एक अच्छे आदमी हो लेकिन तुम अपने वादे के पक्के नहीं हो अपनी बात के पक्के नहीं हो सब्सक्राइब करें लेकिन तुम हमेशा अपने वादे रखते नहीं हो कहने का अपने बात को हमेशा रखते नहीं हो जो बात कहते हो से पूरी नहीं करते हैं Though you are a nice guy, you don't always keep your word. अगर हम वादे की बात करें तो हम यू भी कह सकते हैं कि You don't always keep your promise. Though you are a nice guy, you don't always keep your promise. तो हाला कि तुम अच्छादमी हो लेकिन तुम हमेश अपना वादन नहीं बात है, अपनी बातें पक्के, अपनी बात के टल नहीं रहते. Even though you are a good person, you are not true to your words. तुम अपनी बात के पक्के नहीं हो, हाला कि तुम अच्छादमी हो. Even though you are a good person, you are not true to your words. तुम अपनी बात के पक्के नहीं हो. आगे बोल रही है कि अगर तुमने मुझे बता दिया होता, तुम लेट आओगे, तुमें यहाँ एक गंटा पहले नहीं आई होती. तो इसका इनतजार यह एक गंटे से कर रही थी, एक गंटा पहले आ गए थी, यह लेट आए. तो इस तरीके से यहाँ पर यह अपनी बात को इफका यूज़ करके, अगर तुमने मुझे बता दिया होता, तो इहाँ पर होता, बता दिया होता, इससे में पता चल रहा है कि कोई एक्शन, कुछ बात हुई है, वो पास्ट में हुई है. अब बस हम उस बारे में बात कर रहे हैं, जैसे कि हमें किसी बात का पता नहीं होता, हम कुछ कर देते हैं, तिर बात में हम पच्टा आते हैं, कहते हैं कि अगर मुझे पता होता, तो मैं ऐसा नहीं करता, यानि पास्ट में कुछ हो गया, अब उसे हम कह रहे हैं कि अगर ऐस पास्ट परफेक्ट का यूज होता है, पास्ट परफेक्ट में हम किसका यूज करते हैं, हैड और उसके बाद वर्प की थर्ट फॉर्म, अगर तुमने मज़े बताती होता है, तुम लेट होंगे, तुम में एक गंटा पहले नहीं आई होती, इसे थोड़ा चैन्ज करके हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि, अगर तुमने मुझे इनफॉर्म करती होता, अर्लियर पहले ही, और यूवर एक्सपेक्टिड डिले, तुमारी देरसानी की उम्मिद को, अगर तुमने मुझे पहले ही इस बारे होता है, तुमने डिले हो जागे, तुम डिलेट हो जाओगे, आई वुड नोट हैव, कम हेर और अर इन एडवांस, तुमने हैं एक घंटा एडवांस में पहले नहीं आती, तुमने मुझे पूरे एक घंटा इंतिजार करवाया, इस एंग्लिश में बोलेंगे, यानि तुमने मुझे से पूरे एक घंटा इंतिजार करवाया, या कुछ इस तरीके से भी कह सकते हैं, तुम रिजन बने हापर, तुम कारण बने, तुम तरीके हैं, आप कैसे अभी से बोल सकते हो, अब आगे देखते हैं, अगर मैं तुम्हारे साथ ऐसा करती, तो क्या तुम्हें गुस्सा नहीं आता, अब इस इंग्लिश में बोलने के लिए, हम सेकिंड कंडिशनल का यूज कर रहे हैं, वो थर्ड कंडिशनल था, जो हमने अपसे पहले देखा, उसमें हम head का यूज करते हैं, would have का यूज करते हैं, जब कि हम पर हम past, यानि कि past indefinite, जिसमें हम verb की second form का यूज करेंगे, फाले पार्ट में, और शिरिफ would का यूज करेंगे, would have का यूज नहीं हो गा है, तो हम बोलेंगे, इफ I did that with you, तो यहां पर do की second form, देट का यूज हुआ है, इफ I did that with you, अगर ऐसा मैं तुम्हार साथ करती, वुड़न तू गत अंगरी, तो क्या तुम्हें गुस्सा नहीं आता, इफ I did that with you, वुड़न तू गत अंगरी, अगर ऐसा मैं तुम्हार साथ करती, इस तरीके से आपने बात को चेंज कर सकते हैं इस तरीके तुमने मुझसे कि अगर मैं तुम्हार साथ यह कर लेती तो क्या तुम्हें गुस्से की फीलिंग नहीं आती कि तुम्हें गुस्सा नहीं आता परी बता रहा है कि I don't like traveling by taxi at all at all मतलब बिल्कुल भी I don't like traveling by taxi at all मुझे टेकसी से यातरा करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है मैंने तुम्हें दोस्तों के साथ कोफी पीते देखा था इस English में बोलेंगे I saw you having coffee with friends I saw you having coffee with friends मैंने तुम्हें दोस्तों के साथ कोफी पीते देखा था I saw you having coffee with friends मैंने इसमें बहुत समय और महनत लगाई है तो किसी प्रोजेक्ट में इसने बहुत महनत और बहुत समय लगाया है तो बता रहा है कि I have put too much time and effort into it तो जब भी हम इस तरीके सा बात कहते हैं कि मैंने बहुत समय लगाया बहुत महनत लगाई है किसी चीज में तो इसके लिए में एक phrase of love करते हैं put into जैसे कि हाँ पर हुआ है I have put too much time and effort into it यानि मैंने इसमें बहुत समय और महनत लगाई है इतना समय इसमें लगाने के बाद क्या तुम चाहते हो कि मैं अब हार मान लूँ तो इसने किसी काम में बहुत समय दिया है अपना बहुत महनत लगाई है तो कह रहा है कि कोई से कह रहा है कि तुम हार मान लो तुम से नहीं हो पाएगा तो इसके रहे है कि do you want me to give up do you want me to give up तुम चाहते हो मैं हार मान लूँ now after all the time I have put into it देखो यहां पर भी लगाने की बात चल ले समय की तो put into का यूज होगा फ्रेजल प्रप का तो कह रहे है कि do you want me to give up now after all the time I have put into this इतना समय समय लगाने के बात क्या तुम चाहते होगी मैं भार मान लूँ do you want me to give up now after all the time I have put into this